Hey guys, welcome back to our channel learn in my way. Basically आज का वीडियो लास्ट वीडियो का कंटिन्यूएशन है, जहां पे हम डिस्कस किए थे set theory के बारे में, और आज हम सीखेंगे venn diagram और सेट अलजेब्रा के कुछ लॉस के बारे में, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है गाइस set theory में। तो बिल्कुल भी वक्त बर्बाद ना करते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, venn diagram दिखने में ऐसा होता है। अब ये क्या है, कैसे है, क्यों है, ये हम जानेंगे। बहुत ही इजी तरीके से प्यार से इसको समझेंगे, डरने की कोई बात नहीं है। आप बस इस एग्जाम्पल को अच्छे से समझिए। सपोज कीजिए ये किसी स्कूल का प्लेग्राउंड है जहाँ पे कुछ फ्रेंड्स क्रिकेट खेलने के लिए आए हैं। इनमें से कुछ बच्चे हैं बॉलर और कुछ बच्चे हैं बैट्समैन, और जैसे कि हर टीम में एक दो ऑलराउंडर भी होता है, तो यहाँ पे भी है। अब ये सारे प्लेयर्स इकट्ठे हुए हैं इस प्लेग्राउंड में, मतलब जो कुछ भी हो रहा है सब इस प्लेग्राउंड के अंदर ही हो रहा है। इसीलिए इस प्लेग्राउंड को हम यूनिवर्सल सेट बोलेंगे, और यूनिवर्सल सेट को venn diagram में रेक्टेंगल शेप में डिनोट किया जाता है। अब इस ग्राउंड में बॉलर्स को लेकर के एक सर्कल बनाते हैं, फिर बैट्समैन को भी लेकर के और एक सर्कल बनाते हैं। अब एक कंफ्यूजन आता है कि अगर हम दोनों सर्कल को एक साथ रखेंगे तो जो ऑलराउंडर है वो कौन से सर्कल में जाएगा। तो इसीलिए हम ऑलराउंडर को दोनों सर्कल का जो ओवरलैपिंग जोन है वहाँ पे रखेंगे। अब हम इस सिनेरियो को सेट के साथ रिलेट करते हैं। ये मान के चलते हैं कि यहाँ पे एक एक सर्कल एक एक सेट को डिनोट करता है। तो फिर जो दोनों सर्कल का बीच का जो कॉमन एरिया दिख रहा है वो है दोनों सेट का इंटरसेक्शन, और ये दोनों सर्कल को एक साथ मिला के जो एरिया हमें मिलेगा वो है यूनियन। और यही है venn diagram ड्रॉ करने का proper way. As an example आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने ए और बी दोनों सेट लिया है और venn diagram के थ्रू ए इंटरसेक्शन बी और ए यूनियन बी ड्रॉ किया है। Okay, so let's move to the next topic and the topic is laws of set algebra. मतलब सेट में यूनियन और इंटरसेक्शन और कुछ भी अगर आप कर रहे हैं तो उस टाइम पे आपको ये सब लॉज याद में रखना है। सबसे पहले आता है आइडेम्पोटेंट लॉ ये लॉ हमें ये कहता है कि अगर हम एक सेट को उसी के साथ यूनियन या फिर इंटरसेक्शन करेंगे तो हमें वही सेट वापस में मिलेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि A union A is equals to A और A intersection A is equals to A। Next आता है कम्यूटेटिव लॉ, और ये लॉ भी बहुत ही इजी है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि A union B को हम B union A भी बोल सकते हैं। उसी तरीके से A intersection B को हम B intersection A भी बोल सकते हैं, मीनिंग सेम ही रहता है। इसके बाद आता है एसोसिएटिव लॉ। एसोसिएटिव लॉ में आप देखिए यहाँ पे A union B bracket में है और उसके बाद यूनियन C है। इसका मतलब है देखिए यहाँ पे कि जो ब्रैकेट था उसको हम शिफ्ट कर सकते हैं। पहले ब्रैकेट था B union C में, फिर ब्रैकेट लग गया A union B में, मीनिंग सेम ही रहता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। उसी तरीके से इंटरसेक्शन के टाइम पे भी ये लॉ एप्लीकेबल है। इसके बाद आता है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ में आप देख सकते हैं कि A union B intersection C is equals to A union B intersection A union C। अब इस लॉ को याद रखने का सबसे ईजीएस्ट तरीका यही है कि देखिए बाहर जो सेट है उस सेट के साथ अंदर जो दोनों सेट है उन दोनों सेट को एक एक बार हमें लिखना है ब्रैकेट के अंदर। और पहले जो ऑपरेटर, मतलब जैसे कि यहाँ पे यूनियन है, वो पहले ब्रैकेट के बाहर था और अब वो ब्रैकेट के अंदर जाएगा, और जो ऑपरेटर जैसे कि यहाँ पे है इंटरसेक्शन, वो ब्रैकेट के अंदर था, वो ब्रैकेट के बाहर चला आएगा। इसी तरीके से इंटरसेक्शन के टाइम पे भी ये लॉ एप्लीकेबल होता है। इसके बाद आता है डी मॉर्गन्स लॉ, और इस लॉ में आप देख सकते हैं कि A union B total का अगर हम कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो हमें मिलेगा A complement intersection B complement, और उसी तरीके से A intersection B उसका अगर हम कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो हमें ये मिलता है A complement union B complement. मतलब यहाँ पे जो बीच में जो ऑपरेटर पहले था वो चेंज हो जाएगा, साथ ही साथ एक एक सेट का कॉम्प्लीमेंट इंडिविजुअली हमें निकालना पड़ेगा। नेक्स्ट लॉ है आइडेंटिटी लॉ। ये लॉ हमें ये कहता है कि अगर हम यूनिवर्सल सेट के साथ किसी दूसरे सेट का यूनियन निकालेंगे तो हमें यूनिवर्सल सेट ही मिलेगा। उसी तरीके से अगर हम किसी दूसरे सेट के साथ यूनिवर्सल सेट का इंटरसेक्शन निकालेंगे तो हमें वो जो दूसरा सेट है वो मिलता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि A union U, U यहाँ पे है universal set is equals to U, और उसी तरीके से A intersection U is equals to A। Identity law में ये भी कहा जाता है कि अगर हम फाई मतलब नल सेट के साथ अगर किसी सेट का यूनियन निकालेंगे तो हमें वही सेट वापस में मिलता है, और अगर हम नल सेट के साथ किसी दूसरे सेट का इंटरसेक्शन निकालेंगे तो हमें नल सेट ही वापस में मिलेगा। जैसे कि आप यहाँ पे एज एन एग्जांपल देख सकते हैं कि A union phi is equals to A and A intersection phi is equals to phi. Next law है कॉम्प्लीमेंट लॉ, और ये लॉ भी बहुत ही इजी है, आप चाहे तो खुद से ही ये समझ सकते हैं। देखिए, पहला पॉइंट हमें ये कहता है कि A union A complement is equals to U। U यहाँ पे है यूनिवर्सल सेट, मतलब A जो यूनिवर्सल सेट के अंदर ही है और उसी के साथ A complement, इन दोनों का यूनियन निकालेंगे तो हमें यूनिवर्सल सेट ही मिलेगा। उसी तरीके से अगर A set का उसके कॉम्प्लीमेंट से इंटरसेक्शन निकालेंगे तो हमें कुछ भी नहीं मिलेगा, मतलब फाई मतलब नल सेट मिलेगा। तीसरा पॉइंट हमें ये कहता है कि ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट अगर हम निकालेंगे तो हमें वापस में ए ही मिलता है। फिर फोर्थ पॉइंट हमें ये कहता है कि यूनिवर्सल सेट का कॉम्प्लीमेंट होता है फाई, और फिफ्थ पॉइंट में ये कहा गया है कि फाई का अगर हम कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो वो आएगा यूनिवर्सल सेट। और अगर आपको ये कन्फ्यूजन हो रहा है कि यहाँ पे जब सी लिखा है तब कॉम्प्लीमेंट मैं बोल रहा हूँ, उसी के साथ साथ जब यहाँ पे डैश दिया गया है तब भी मैं कॉम्प्लीमेंट बोल रहा हूँ, तो देखिए मैं यहाँ पे एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि कॉम्प्लीमेंट को सी या फिर डैश इन दोनों से ही डिनोट किया जाता है, तो इस चीज़ को लेके कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज का क्लास यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ शेयर कीजिए दोस्तों में, और आप कमेंट भी कर सकते हैं। आप चाहे तो हमारे FB page में भी हमें फॉलो कर सकते हैं, हमसे जुड़ सकते हैं। और इसी तरीके का और भी इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। नेक्स्ट वीडियो में हम set theory का कुछ एग्जांपल्स देखेंगे। तब तक के लिए bye bye, see you again.